नमस्कार, kp किचन में स्वागत है। तो सर्दियों का मौसम है तो हम बाजरे का खिचड़ा और कढ़ी को ज़रूर हम खाने में पसंद करेंगे। तो आज हम इस बाजरे का खिचड़ा और कढ़ी बनाएँगे। इसके लिए मैंने दो कटोरी बाजरा लिया है, उसको साफ पानी से धोकर उसको एक घंटे के लिए गलाकर रखेंगे। इसी प्रकार से उसी कटोरी से आधा कटोरी मैंने बिना छिलके वाली मूंग मोगर ली है, उसको भी हम एक घंटे के लिए गला देंगे। तो पानी हमको इतना ही डालना है कि हम बाजरा फूल सके थोड़ा सा। अब ये एक घंटा हो चुका है तो हमने बाजरे को स्ट्रेनर में निकाल लिया है, इसका पानी हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसको कपड़े पर फैला लेंगे जिससे कि इसका पानी सूख जाए। उसके बाद हम फिर कपड़े से इसको, उसी कपड़े से हम इसको पोंछ लेंगे अच्छे से। अब इसका पूरा पानी को हमको सोखना है। अब पानी पूरा सूख चुका है तो हम इस प्रकार से हम कपड़े से पोंछ लेंगे इसको। उसके बाद हम उसको मिक्सर जार में डाल के और पल्स मोड पर इसके छिलके उतारेंगे। यदि आपके पास इमाम दस्ता है तो आप उसमें बाजरे को कूट के करते हैं। इस प्रकार से हम थोड़ा-थोड़ा चलाते हुए इस प्रकार से दरदरा इसको निकाल लेंगे जिससे कि इसका छिलका अलग हो जाए। अब हमने सारे बाजरे को कर लिया। अब हमने इसको स्ट्रेनर से पहले छान लेंगे, हम इससे छन्नी से इसको छान लेंगे। उसके बाद हम इसको झटक लेंगे तो जो छिलके हैं इसके वो अलग हो जाएंगे। तो ये हमारा बाजरा तैयार हो गया है। इस प्रकार से बाजरे को कर तैयार करते हैं। अब हम बाजरे को कुकर में डालेंगे। यदि आपके पास मिट्टी की हांडी तो उसमें भी बना सकते हैं। अब हम इसमें ये जो एक घंटा पहले दाल गलाई थी वो भी इसमें डालेंगे। अब हमने एक कटोरी, दो कटोरी बाजरा लिया तो छः कटोरी पानी डालेंगे हम। और एक कटोरी पानी हम दाल के लिए डालेंगे। इस प्रकार से सात कटोरी हम पानी डालेंगे और स्वाद अनुसार इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और ढक्कन लगाकर एक सीटी होने तक होने देंगे हम। ये एक सीटी हो चुकी है तो हम इसको लो फ्लेम पे सात से आठ मिनट और पकाएंगे। अब ये बाजरा हमारा बाजरे का खिचड़ा बनके तैयार हो गया है। तो देखिए आप इसको गर्मा-गर्म आप सर्व कर सकते हैं। तो ये हमारा खिचड़ा, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये खिचड़ा देखिए बन के तैयार हो गया है। अब ये सर्व करने के लिए तैयार है, क्योंकि बाजरा जल्दी से पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो आप गर्मा-गर्म ही इसको सर्व कीजिए। और यदि पानी आपको कम लगता थोड़ा सा पानी को गर्म करके इसमें डाल दीजिए।
अब हम इसको घी, गुड़ और कढ़ी के साथ इसको खा सकते हैं, खाने के लिए तैयार है ये। तो सर्व कर सकते हैं और आप इसको सर्दियों का मौसम है तो इसको अच्छे से खाइए और इन्जॉय कीजिए। और यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.